Welcome to I A C T WiFi academy. दोस्तों आज हम सीखेंगे प्रतिशत से रिलेटेड, यानी मैथ में प्रतिशत निकालना। और आज हम बिल्कुल बेसिक से लेकर के सीखेंगे, यानी आप इस वीडियो को देख करके यानी प्रतिशत में आपको आता है या नहीं आता है, आप एक बार अगर इस चीज़ को देख लेंगे वीडियो को तो आप प्रतिशत को बिल्कुल आसानी से सीख जाएंगे किस तरह से हमें प्रतिशत निकालते हैं। और प्रतिशत के बारे में आज हम छोटी-छोटी बातों से लेकर के एडवांस तक हम बात करेंगे, जो एसएससी सीजीएल तक जो क्वेश्चंस आते हैं उन सभी के बारे में हम डिस्कस करेंगे। जिस तरह से यूपी पुलिस की जो वैकेंसी आई है, ज़्यादातर प्रतिशत से रिलेटेड काफ़ी क्वेश्चंस आते हैं, उन सभी के बारे में हम बात करेंगे। देखिए, सबसे पहले प्रतिशत का एक सैम्बल होता है इस तरह से, इसका मतलब होता है ये प्रतिशत, ठीक है। प्रतिशत का एक सैम्बल होता है जो सेम हमें इस तरह से सैम्बल, ये हमारा प्रतिशत का है। अब हम बात करेंगे प्रतिशत, जैसे अगर कोई वस्तु हमारे लिए ऐसा मान लीजिए दस प्रतिशत, इसका मतलब होता है कि भाई कोई सौ रुपये में हमारा हिस्सेदारी कितनी है, दस परसेंट, यानी कोई वस्तु दस, कितनी हिस्सेदारी है हमारे पास, इसको इतने से काटेंगे कितना बचेगा हमारे पास, दस रुपये, यानी कितने रुपए हिस्सेदारी है, दस रुपये की हिस्सेदारी हमें किसी वस्तु में, कोई बात नहीं, मिल रही है, ठीक है। कितने रुपए की, दस रुपए की हिस्सेदारी हमें मिल रही है। अब इसी तरह से भाई मान लीजिए कोई वस्तु बीस प्रतिशत का हमें, कोई वस्तु सौ रुपये की है, बीस प्रतिशत का हमें लाभ हो रहा है उस चीज़ पे, बीस प्रतिशत की छूट मिल रही है, अर्थात इसका मतलब ये है कि हमें बीस परसेंट की क्या मिल रही है, छूट मिल रही है, यानी बीस रुपये की छूट मिल रही है, ठीक है। अगर यही क्वेश्चन हो कि भाई पाँच सौ रुपये की कोई वस्तु है जिस पे हमें कितने कितने प्रतिशत का लाभ मिल रहा है, बीस प्रतिशत, बीस प्रतिशत, और प्रतिशत का मतलब होता है बटे में सौ, ये प्रतिशत का मतलब होता है बटे में सौ, ठीक है। प्रतिशत का मतलब क्या होता है, बटे में सौ, दो जीरो से दो जीरो कट गए और बी, आ, एक बीस पंजे सौ, तो यानी कितने रुपए का लाभ हो रहा है हमें यहाँ पे, सौ रुपए का, ठीक है। यानी कितने रुपए की छूट मिली हमें यहाँ पे, सौ रुपए की, ठीक है। तो इस तरह से हम जो है कोई भी क्वेश्चन है उस चीज़ के बारे में निकाल सकते हैं, प्रतिशत के बारे में इस तरह से। देखिए प्रतिशत का मतलब क्या होता है, बटे में सौ। अब मान लीजिए कोई क्वेश्चन है हमारे पास चार, क्वेश्चन नंबर एक, चार पाँच का कितना प्रतिशत है? प्रतिशत है। देखिए दोस्तों, क्वेश्चन पूछ रहा है चार पाँच का कितना प्रतिशत है, तो किसके रिस्पेक्ट में पूछ रहा है, किसके बारे में पूछ रहा है, ये हमें पता होना चाहिए। चार पाँच का कितना प्रतिशत है, यानी किसके बारे में पूछ रहा है, चार के बारे में पूछ रहा है। और जिस चीज के बारे में पूछता है उसे कहाँ लिखते हैं हम, ऊपर लिखते हैं। तो कहाँ लिखेंगे, चार। किसके रिस्पेक्ट में पूछ रहा है, पाँच के, तो बटे में क्या आ जाएगा, पाँच। अब गुणा कितने से होगी इसकी, अब प्रतिशत निकालने के लिए गुणा कितने से करेंगे, सौ से, हंड्रेड से, हंड्रेड से करेंगे, एक सौ प्रतिशत से। यानी देखो हम क्या करते हैं, हंड्रेड लिखते हैं, लेकिन यहाँ पे हम प्रतिशत लगाना भूल जाते हैं। और जब हम क्या है, जब वैल्यू आती है तो हम उसमें प्रतिशत लगा देते हैं, लेकिन ये गलत है। जब हम इसमें क्या करेंगे, कितनी बार कट रहा है, बीस बार, ठीक है, बीस पंजे सौ, बीस बार कटा और बीस चौक अस्सी, कितना प्रतिशत है इसका, अस्सी प्रतिशत। अब यही क्वेश्चन सेम है। अब मान लीजिए देखो प्रतिशत का मतलब होता है बटे में सौ। अब यही वैल्यू यहाँ पे मान लीजिए प्रतिशत नहीं लगा के, अगर ये प्रतिशत नहीं रहे तो इसका मतलब है वैल्यू इसकी अलग हो जाएगी। अलग होने का मतलब है कि मान में कुछ इफेक्ट आ रहा है, तो ये गलत गलत बात है। तो हम इसलिए क्या कर देते हैं, बटे में सौ लगा देते हैं। सौ से सौ कटा तो कोई मान में इफेक्ट, कोई भी वैल्यू चेंज नहीं होगी। अब मान लीजिए हमारे पास क्या अस्सी प्रतिशत आया, ठीक है, अस्सी का मतलब है अस्सी बटे में कितना आया सौ, बीस चौक अस्सी, बीस पंजे सौ, फिर भी कितना आ गया चार बटे पाँच, वही वैल्यू आ गई हमारे पास दोबारा से, ठीक है। तो दोनों का मतलब सेम ही है हमारे पास। ये प्रतिशत निकाल लिया हमने, ये बटे में भिन्न के रूप में हमने निकाल लिए। अब इस तरह के क्वेश्चन आपको एग्जाम में दे देगा और हमें इन, इन सभी क्वेश्चंस के बारे में बहुत इजीली तरीके से करने आने चाहिए। देखिए इनके जो फॉर्मूला है उनके बारे में हमें पता होना चाहिए, जिन जिन फॉर्मूला को हमें लगाते हैं। अब इसी तरह से एक क्वेश्चन और बनता है हमारे पास, मान लीजिए चार पाँच का चार पाँच से कितने प्रतिशत कम है। देखिए क्वेश्चन चेंज हो चुका है। क्वेश्चन पूछ रहा है चार पाँच से कितने प्रतिशत कम है। किससे पूछ रहा है, चार, चार पाँच से कितने प्रतिशत कम है। पाँच से कितना कम है भाई, चार, एक कम है। और जो चीज किसके रिस्पेक्ट में पूछा है, चार के, तो एक को हम क्या लिखेंगे, ऊपर लिखेंगे, ठीक है। तो हमने क्या काम करा, एक को ऊपर लिखा। किससे कम है, पाँच से कम है। जिसके रिस्पेक्ट में पूछता हम पाँच को क्या लिखेंगे, बटे में, बटे में पाँच गुणा सौ परसेंट, ठीक है। ये कितनी बार कटेगा बेटा?
पाँच
पाँच बार, बीस पंजे सौ और बीस ही कम बीस, तो कितने प्रतिशत कम है? बीस प्रतिशत कम है, ठीक है।
कम है।
तो इस तरह से हम जो है निकाल सकते हैं। क्वेश्चन के आधार पर हमें निकालना होता है चार पाँच से कितने प्रतिशत कम है, अर्थात किसके बारे में पूछ रहा है अभी? चार पाँच से कितना प्रतिशत कम है? एक कम है, पाँच से एक कम है, तो एक को हम ऊपर लिखेंगे। किसके रिस्पेक्ट में पूछ रहा है? पाँच के, तो पाँच को नीचे लिखेंगे गुणा सौ, ठीक है। तो हम कितने प्रतिशत कम है? बीस प्रतिशत कम है। इसी तरह से इसको हम चेंज कर देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। मान लीजिए एक क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, इसी क्वेश्चन को चेंज कर देते हैं। पाँच चार से कितने प्रतिशत अधिक है? अब पूछ रहा है भाई पाँच चार से कितने प्रतिशत अधिक है? क्या पूछ रहा है? पाँच चार से कितने प्रतिशत अधिक है? किससे अधिक है? चार से। कितने? एक, एक प्रतिशत अधिक है, यानी एक अधिक है इसमें।
एक
किससे अधिक है?
चार पाँच से चार चार से पाँच।
चार से, चार से, ठीक है। तो बटे में क्या आ जाएगा बेटा? चार गुणा में हंड्रेड, ठीक है। अब इसकी कितनी बार कटेगा बेटा ये? पच्चीस बार, पच्चीस बटे कितना प्रतिशत आया, यानी कितने प्रतिशत का अधिक है? पच्चीस प्रतिशत अधिक है, ठीक है।
पच्चीस प्रतिशत अधिक है।
तो इस तरह से बेटा ये प्रतिशत के क्वेश्चंस हम सॉल्व कर सकते हैं। और ये इससे रिलेटेड क्वेश्चन ये देखिए बहुत ज़्यादा बेसिक्स लेकर के चल रहे हैं। आप इस तरह से एडवांस तक आप क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। इसी तरह से और भी क्वेश्चन हैं हमारे पास। मान लीजिए एक क्वेश्चन और है, क्वेश्चन नंबर दो, ये पूछ रहा है चालीस साठ का कितना प्रतिशत है? कितना प्रतिशत है? देखिए किसके बारे में पूछ रहा है, चालीस साठ का कितना प्रतिशत है, किसके बारे में पूछ रहा है? चालीस के बारे में। तो चालीस को कहाँ लिखेंगे भाई? ऊपर लिखेंगे। किसके रिस्पेक्ट में? साठ के गुणा सौ, ठीक है। किसके बारे में पूछ रहा है? चालीस के, ठीक है। अभी कितनी बार कट जाएगा?
चार
इस कितनी बार गया? चार, ठीक है। ये कटेगा तुम्हारा बीस दूनी चालीस, बीस तिया साठ, ठीक है। और यहाँ पे कितना आ जाएगा? सौ की गुणा दो से करेंगे बेटा कितना आया?
दो
दो सौ, दो सौ बटे तीन, ठीक है।
ट्वेंटी
तीन छंग कितना होता है? अट्ठारह, यहाँ कितना आया? दो, ठीक है, तो कितना आया? दो बटे तीन इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। नहीं, इसकी बेटा भाग करनी पड़ेगी। देखिए 200 आ रहा है ये, ठीक है, 200 को अगर हम इससे काटेंगे, तीन छंग कितने होते हैं बेटा? अट्ठारह, ठीक है। फिर हमने दो यहाँ पे लगा दिए, फिर कितना आया? तीन छंग अट्ठारह, कितना आया? दो बटे तीन। इसका कितना प्रतिशत है? इतने प्रतिशत है, छियासठ दो बटे तीन प्रतिशत है, ठीक है। इसको हमें काटना रहेगा, भाग करेंगे तो इतने बार कट जाएगा, ठीक है। तीन की दो सौ से दोगे कितना आ जाएगा? छियासठ दो बटे तीन प्रतिशत है। चालीस साठ का कितना प्रतिशत है? छियासठ दो बटे तीन प्रतिशत है, ठीक है। तो इस तरह से बेटा ये प्रतिशत के क्वेश्चंस को हमें सॉल्व करना है। अब एक क्वेश्चन और है, उसे भी हम देख लेते हैं। जैसे एक क्वेश्चन पूछ रहा है, ए बी से 20 प्रतिशत अधिक है तो बी ए से कितना प्रतिशत अधिक होगा? देखिए ए क्वेश्चन नंबर दो, ए बी से 20 प्रतिशत अधिक है, क्या पूछ रहा है? अधिक है, तो बी ए से कितने प्रतिशत कम है? क्या पूछ रहा है भाई? ए जो है बी से 20 प्रतिशत अधिक है, ठीक है। मान लेते हैं भाई ए का मान कितना रहा होगा? 100, ठीक है। अब भाई बी जो है इससे 20 प्रतिशत कम है, तो हम इसको कितना मान लेंगे? 80 मान लेंगे, ठीक है। कितना मान लिया? 80 मान लिया, ठीक है। अब किसके बारे में पूछ रहा है भाई? अब ये पूछ रहा है बी जो है ए से कितने प्रतिशत कम है, ठीक है। तो बी कितने प्रतिशत कम है भाई? 80, 80, ठीक है। और कम किसके बारे में पूछ रहा है? कम के बारे में पूछ रहा है, तो हम बटे में कितने लिखेंगे? 20 गुणा कितने से करेंगे? 100 से, ठीक है। ये कितनी बार कटेगा? 20 चौक 80, ठीक, और ये 20 पंजे 100। अब पाँच की चार से गुणा करेंगे, पाँच चौक बीस, कितने प्रतिशत है बेटा? 20 प्रतिशत कम है, ठीक है बेटा। कम के बारे में पूछ रहा, ए बी से 20 प्रतिशत अधिक है तो बी ए से कितने प्रतिशत कम है? तो 20 प्रतिशत कम है। कितना कम है? बीस प्रतिशत कम है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं भाई। ये क्वेश्चन है, थोड़ा आप इस क्वेश्चन को ध्यान से देखें। दो संख्याएँ हैं, दो संख्या दो संख्या किसी तीसरी संख्या, किसी तीसरी संख्या का संख्या का क्रमश 20 परसेंट एवं 25 परसेंट पच्चीस प्रतिशत के बराबर है, के बराबर है। तो पहली संख्या पहली संख्या दूसरी संख्या के कितने प्रतिशत के बराबर होगी? संख्या के कितने प्रतिशत के बराबर होगी? देखिए क्वेश्चन पूछ रहा है, कोई संख्या है, मान लीजिए तीसरी संख्या के बारे में हमें पता नहीं है, दो संख्या है, किसी संख्या किसी तीसरी संख्या का क्रमशः 20 एवं 25 परसेंट के बराबर है, तो पहली संख्या दूसरी संख्या के कितने प्रतिशत होगी? पहली संख्या दूसरी संख्या की, मान लेते हैं भाई तीसरी संख्या हम 100 है हमारे पास, ठीक है, पहली संख्या हमारे पास कितना है, 20 है, और दूसरी संख्या हमारे पास 25 है। तो किसके रिस्पेक्ट में पूछ रहा है? पहली संख्या दूसरी संख्या से कितने कितने प्रतिशत के बराबर होगी, ठीक है। तो किसके बारे में पूछ रहा है ये? पहली संख्या के बारे में, ठीक है। तो जिसके बारे में पूछ रहा है उसे कहाँ लिखेंगे बेटा? ऊपर लिखेंगे। और किसके रिस्पेक्ट में पूछ रहा है? दूसरी संख्या के, तो दूसरी को कहाँ लिखेंगे? नीचे लिखेंगे। गुणा में कितना आ जाएगा? हंड्रेड आ जाएगा। पच्चीस चौक सौ और बीस चौक अस्सी, तो कितने प्रतिशत के बराबर है? अस्सी प्रतिशत के बराबर होगी। तो इस तरह से क्वेश्चन है। अब इसी क्वेश्चन को हम दोस्तों चेंज करेंगे, मान लेते हैं इसी को हम चेंज कर लेते हैं, इस तरह का क्वेश्चन दे देगा। अब क्वेश्चन आपका यही क्वेश्चन चेंज हो जाएगा। क्वेश्चन पूछेगा दो संख्या किसी तीसरी संख्या का 20 एवं 25 परसेंट के बराबर है, तो पहली संख्या दूसरी संख्या का कितना प्रतिशत कम है? यानी ये पूछ रहा है कितने प्रतिशत कम है। यहाँ पूछा था कितने प्रतिशत के बराबर है, कितने प्रतिशत कम होगी।
देखिए क्वेश्चन हमारा चेंज हो चुका है। अब तक ये पूछ रहा था प्रतिशत के बारे में। किसके बारे में पूछा? प्रतिशत के बारे में। अभी पूछ रहा है दो संख्या किसी तीसरी संख्या का क्रमश 20 एवं 25 प्रतिशत के बराबर है, तो पहली संख्या दूसरी संख्या के कितने आ, कम होगी, कितने प्रतिशत कम होगी, ये ज्ञात करना। मान लीजिए हमारे पास पहली संख्या कितना है भाई? 20 प्रतिशत, दूसरी संख्या 25 प्रतिशत। किसके बारे में पूछ रहा है? पहली संख्या दूसरी संख्या से कितने प्रतिशत कम है, तो इससे कितना कम है ये? पांच कम है, पांच कम है, तो पांच हम कहाँ लिखेंगे बेटा? ऊपर लिखेंगे। किसके रिस्पेक्ट में पूछा? 25 के गुणा हंड्रेड कितना आएगा? पच्चीस चौका सौ, पांच चौक कितने प्रतिशत कम है बेटा? बीस प्रतिशत कम है। ठीक है, तो ये इस तरह से क्वेश्चन पूछ लेगा। दो संख्या किसी तीसरी संख्या का 20 एवं 25 परसेंट के बराबर है, तो पहली संख्या दूसरी संख्या के कितने प्रतिशत कम होगी? तो कितना है पहली संख्या हमारे पास 20 है, दूसरी संख्या 25 है, कितना कम है, कितना डिफरेंट है दोनों में? पांच का डिफरेंट है। किससे? 25 से, तो पांच ऊपर लिखेंगे। किसके रिस्पेक्ट में पूछा? 25 के, गुणा में 100, कितना आया? 20 प्रतिशत कम है। ठीक है।